ये और काफी सारे न्यू चीट कोड आ चुके हैं। जी हाँ गाइस, आप लोग जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो टाइगर, जी हाँ टाइगर को आप देख सकते हो indian bike driving 3D game में। और यहाँ पे आप दूसरी चीज न्यू फोन देख सकते हो। जी हाँ यहाँ पे देख सकते हो मैंने ले लिया है न्यू फोन। और हाँ यहाँ पे एक और चीज जो कि है मल्टीप्लेयर। जी हाँ आप इसे भी देख लो, मल्टीप्लेयर भी मतलब मुझे मिल गया है। तो ये सब आपको कैसे मिलेगा और इनका चीट कोड क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि वीडियो बहुत ही मजा चाहिए। तो इस वीडियो के नीचे कमेंट। बाकी अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो आप यहाँ पे टाइगर देख रहे हो इसका चीट कोड क्या क्या है। जी हाँ आप अच्छे से देख लो, tiger finally Indian bike driving 3D game में मुझे मिल चुका है। अब आपको कैसे मिलेगा और इसका चीट कोड क्या है वो मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। तो देखो ये वाला जो टाइगर है इसका मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन कुछ लोग मुझे बोल रहे थे कि भाई एक साथ हम दो बाइक कैसे चलाए। तो इस वीडियो में पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, काफी सारे लोगों को अभी तक पता ही नहीं है कि हम दो बाइकों को एक साथ चला सकते हैं। जी हाँ काफी लोगों को वो तो पता है कि दो कार एक साथ चलती है, लेकिन दो बाइक कैसे चलाना है वो तो अभी किसी को पता ही नहीं है। मतलब किसी को नहीं, काफी सारे लोगों को पता नहीं है, बाकी और लोगों को तो पता है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे चलाना है। तो देखो यहाँ पे मैं जैसे कि दो बाइक एक साथ चला रहा हूँ, तो आपको दो बाइक चलाने के लिए क्या करना है ना, आपको कोई भी पहले दो बाइक ले लेनी है। तो चलो यहाँ पे मैं पहले दो बाइक कोई भी ले लेता हूँ। तो पहले यहाँ पे मैंने एक स्प्लेंडर बाइक ले लिया है, ठीक है। अब स्प्लेंडर बाइक लेने के बाद अब यहाँ पे मैं दूसरा बुलेट बाइक ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोनों बाइक ले लिए। अब आपको भी दोनों बाइक ऐसे ही खड़ी कर देनी है यहाँ पे, ठीक है। अब दोनों को खड़ी करने के बाद अब आपको कोई भी एक बाइक पे जाके बैठ जाना है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं ये बाइक पे बैठ चुका हूँ। अब इस पे बैठने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, आपको कुछ भी नहीं करना है। ये जो जो बंदा है ये जैसे ही ऐसे हेलमेट पहन ले, तो जैसे ही ये हेलमेट पहने तो आपको यहाँ से तुरंत उतर जाना है। बस आपको इतना करना है, इस बाइक से उतर जाना है। और अब आपको क्या करना है, दूसरे बाइक पे जाके बैठ जाना है। अब दूसरे बाइक पे बैठने के बाद अगर आप इसको चलाओगे ना तो साथ में वो वाली बाइक भी चलेगी जो दूसरी बाइक पे कोई ड्राइवर ही नहीं है। जी हाँ, ऐसे आप अपने मतलब अपने गेम में दो बाइक एक साथ चला सकते हो। दो बाइक नहीं, अगर आप ऐसे और ज्यादा बाइक चलाना चाहो ना तो यही ट्रिक यूज करके जितनी बाइक चलाना चाहो उतनी बाइक एक साथ चला सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं और भी बाइक चला के आपको दिखा देता हूँ। तो देख लो भाई मैं कितनी सारी बाइक एक साथ चला रहा हूँ। बाकी अब देखो कुछ लोगों को ये भी नहीं पता है कि हमारे indian bike driving 3D game में अनलिमिटेड डायनासोर कैसे लाए, मतलब एक साथ बहुत सारे डायनासोर कैसे लाए, तो ये भी मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो देखो आपको बहुत सारे डायनासोर एक साथ लाने के लिए क्या करना है, कोई भी कार या बाइक ले लेना है। अब कोई भी कार या बाइक लेने के बाद आपको जाना है जुरासिक पार्क के अंदर। तो चलो पहले मैं यहाँ से चलता हूँ और जैसे ही आप जुरासिक पार्क के पास पहुँच जाओ तो आपको अंदर एंटर कर देना है। तो देखो मैं आ चुका हूँ जुरासिक पार्क के अंदर। अब आपको क्या करना है ना, यहाँ पे आपको जहाँ पे जैसे बड़ा डायनासोर रहता है ना, वहाँ पे जाना है। अब वहाँ पे चलो मैं चलता हूँ। तो वहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना है, जैसे कि देख सकते हो मैं वहाँ पे पहुँचने वाला हूँ और फाइनली वहाँ पे पहुँच चुका हूँ। अब वहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना है, ये जैसे ही डायनासोर आपका पीछा करने लगे तो आपको वापस भाग आना है, वापस थोड़ा दूर आ जाना है। अब जैसे मैं दूर आ गया, अब दूर आने के बाद आपको क्या करना है, अब वापस वहीं फिर से चले जाना है जहाँ पे वो दूसरा डायनासोर मिले आपको, ऐसा ही बड़ा एक डायनासोर तो आपका ऐसे पीछे आएगा ही। अब आपको वापस वहां पे जाना है। अब जैसे आप वापस वहां पे जाओगे तो एक और डायनासोर होगा। तो अब आपको जैसे ही दूसरा डायनासोर दिखे तो फिर से आपको यहाँ से भाग जाना है। जी हाँ, यहाँ से फिर से भाग जाना है। अब जैसे ही आप यहाँ से भागोगे तो आपके पीछे दो डायनासोर लग जाएंगे। अब ऐसे ही दो डायनासोर लग गए तो अब आप अगर आप फिर से वहां पे जाओगे ना तो वहां पे फिर से आपको एक और डायनासोर मिलेगा और फिर से यहाँ से मतलब वहां से वापस आ जाओगे तो ऐसे ही आपके पास मतलब आपके पीछे तीसरा डायनासोर भी लग जाएगा। तो आप यहाँ पे मतलब जुरासिक पार्क में जितने भी ऐसे चक्कर लगाओगे उतने डायनासोर आपके पीछे लग जाएंगे और फिर आप मतलब ऐसे ऐसे करके जितने डायनासोर आपके पीछे लगाना चाहो उतने लगा सकते हो। जी हाँ, ये वाली ट्रिक है, बाकी और कोई ट्रिक नहीं थी। तो ये मैं आपको ट्रिक बता दिया, तो इसके लिए यार एक वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो क्या न्यू चीट कोड आए, और जैसे ये टाइगर आप देख रहे हो इसका चीट कोड क्या है, तो देखो अब मैं आपको बता देता हूँ अच्छे से, ठीक है। लेकिन उससे पहले मुझे कुछ लोग भाई बोल रहे थे कि भाई ये जो फायर ट्रक है इसका चीट कोड क्या है, तो चलो मैं आपको बता देता हूँ कि फायर ट्रक का कोड क्या है। तो इसे लेने के लिए आपको यहाँ पे डायल कर देना है सिक्स जीरो सिक्स। जैसे ही आप डायल करोगे सिक्स जीरो सिक्स तो आपकी गेम में फायर ट्रक आ जाएगा और कुछ लोग इसे फायर इंजन भी बोलते हैं। और हाँ, कुछ लोगों का ये भी कमेंट था कि भाई इससे पानी कैसे निकाले, तो देखो भाई अभी तो ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जिससे आप इसमें से पानी निकाल सको, लेकिन आगे अगर अपडेट में कोई ऑप्शन आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। बाकी अब मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो मेरे पास न्यू फोन आया है वो कैसे मुझे मिला, और जैसे कि देख सकते हो कितना बढ़िया लग रहा है ये वाला फोन। पुराना वाला फोन इतना सही मुझे नहीं लगता था, तो यहाँ पे देख सकते हो न्यू फोन भी मतलब मुझे देखने को मिल रहा है। और अभी अगला चीज क्या है ना, जो कि ये टाइगर, जैसे कि आप देख लो Indian bike driving three game में टाइगर। वैसे तो टाइगर का कोई जरूरत नहीं है, लेकिन देख लो अगर आपको लेना हो तो वो भी बता देता हूँ कैसे लेना है। और बाकी एक और चीज है जो कि आप यहाँ पे देख लो मल्टीप्लेयर मोड। हाँ भाई, मल्टीप्लेयर मोड की तो बहुत सारे लोगों की डिमांड है और बहुत सारे लोगों को मल्टीप्लेयर मोड चाहिए Indian bike driving three D game में। तो फाइनली यहाँ पे मुझे देख सकते हो आप, मतलब मुझे क्या है इस मल्टीप्लेयर मोड को कि यहाँ पे मुझे तो मिल चुका है। बाकी अब मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से कौन से न्यू चीट कोड आए और आपको कैसे मिलेंगे ये सब चीट कोड और आप कैसे ले सकते हो।
तो देखो आप लोगों को तो पता ही होगा, अभी थोड़े दिन पहले ही हमारे indian bike driving 3d game का न्यू अपडेट आया है, जिसमें एक फायर ट्रक आया है और नाइट मोड आया है और एक ट्रक ट्रॉली भी आया है और उसके साथ में एक फॉर्च्यूनर लेजेंडर कार भी आई है। तो ये सब न्यू चीजें तो आ चुकी है। इसके अलावा क्या क्या ऐड हुआ है ना वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखो अभी हमारे इस गेम का जो वर्क है शायद स्टार्ट हो चुका है। इस गेम के डेवलपर ने बोला था कि न्यू अपडेट पे वर्क स्टार्ट कर दिया है, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है कि इसमें वो क्या ऐड कर रहे हैं। तो वो तो अब आपको वेट करना पड़ेगा कि वो जब तक इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे तब तक तो हमको पता नहीं लग, नहीं लगेगा। तो अब आप लोग क्या करो, वेट करो उनके इन्फॉर्मेशन का। बाकी देखो जैसे मैंने आपको टाइगर दिखाया था पहले, यहाँ पे अभी फिर से देख लो ये टाइगर और ये वाला न्यू फोन और हाँ और ये एक मल्टीप्लेयर मोड। तो आप इन तीनों चीजों में से इस गेम में क्या ऐड करवाना चाहते हो ना वो आप मुझे कमेंट करके बताना। आप लोग जो भी ज्यादा कमेंट करोगे वो हो सकता है अगले अपडेट में ऐड हो जाए। बाकी।